hello नमस्कार, मैं प्रदीप kumar Kashyap, welcome to the my YouTube channel Discovery of life news. आज के विषय में हमारा जो प्रमुख जो बिंदु है वो है भगवान शिव आदिनाथ को गुरु की उपाधि प्राप्त क्यों है। तो हमारे वेद बोलते हैं, वंदे बौद्धमयम नित्यम गुरुम शंकर रूपिणम यम आश्रितो ही वक्रोपि चंद्रः सर्वत्र वंदते। इसका मतलब होता है कि ज्ञान मैं नित्य शंकर रूपी गुरु की वंदना करता हूँ, जिनके आश्रित होने से चंद्रमा भी वंदित होता है। तो वेद इस प्रकार से उन्हें हमेशा स्मरण करते हैं भगवान आदिनाथ शिव को। तो समय सदा से ही परिवर्तनशील रहा है। सृष्टि के आदि से कालचक्र निरंतर गतिमान है, ये सभी जानते हैं, क्योंकि वक्त कभी रुकता नहीं है। तंत्र मंत्र यंत्र शास्त्र के जो ज्ञानी हैं, भगवान शिव हैं, जन्मदाता हैं, वह देवता तो है ही, महान योगी है, नाद शास्त्री है, वनस्पति ज्ञान का वनस्पति वेता है, मंत्र दृष्टा है और अलौकिक शक्तियों का मालिक है। तो साहित्य और व्याकरण की उत्पत्ति भी भगवान शिव के द्वारा ही हुई है। शिव की महानता का प्रमाण यह है कि विश्व में जितनी अधिक संख्या में शिव जी के मंदिर प्राप्त होते हैं, उतने और किसी देवता के नहीं मिलते हैं। कोई भी प्राणी जन्मजात ज्ञानी, बौद्धिक क्षमता, संसारिक ज्ञान से पूर्ण नहीं होता है। किसी भी विषय में गुरु की जो महिमा है वो अपरंपार माना जाता है। आज आडंबर है, लोभ, पाखंड इतना बढ़ गया है कि अध्यात्म जगत तो बहुत प्रभावित हुआ ही है। भारतीय संस्कृति में ज्ञान और गुरु का संबंध बहुत ही महत्वपूर्ण माना गया है। गुरु को ज्ञान का द्वारपाल कहा जाता है हमारे भारतीय संस्कृति में। और किसी भी प्रकार से अगर आप ज्ञान अर्जित करते हैं तो गुरु का योगदान श्रेष्ठ माना गया है। ज्ञान आध्यात्मिक हो या लौकिक, विज्ञान, तकनीक और राजनीति के राजनीति जो हमारे प्रभाव हुए हैं, उनके वर्तमान युग में ज़्यादा लोग असली ज्ञान के आधार से बहुत दूर हो चुके हैं। भगवान शिव को तत्व पुरुष भी बोला जाता है। जैसे गायत्री मंत्र अगर भगवान शिव का कोई स्मरण करता है तो ओम तत्व पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमहि तनो रुद्रः प्रचोदयात्। तो उनको तत्व पुरुष भी बोला जाता है। मन कहने का मतलब है कि उनको सारे चीज़ का ज्ञान प्राप्त है। तो जो व्यक्ति निरंतर शिव पूजा में लीन रहता है, मन में दृढ़ विश्वास रखता है और संपूर्ण विश्व को शिव के रूप में देखता है, उत्तम बुद्धि का आश्रय लेता है, सदाचार का पालन करता है, वो ऐसे जो जीव हैं, ऐसे प्राणी जो हैं, वो भगवान शिव को प्रिय होते हैं। इंद्र, चंद्रमा, सूर्य, कुबेर, वरुण, यमराज, यहाँ तक कि वासुदेव भी <clears throat> सदा शिव की ही निरंतर आराधना करते हैं। मनुष्य, गंधर्व, किन्नर तथा दैत्यगुरु शुक्राचार्य ने भी शिव की ही उपासना की है। शिव भक्ति में पंडित रावण को कोई भूल नहीं सकता है। रावण द्वारा रचित ग्रंथ रावण संहिता, शिव तांडव स्त्रोत प्रमुख हैं। रावण राक्षस होने प्राप्त करके भी पंडित तत्व को प्राप्त किया। शिव तत्व को समझने के लिए शिव अष्टक के दो श्लोक हमारे लिए लाभदायक हो सकते हैं। वह इस प्रकार से हैं, जैसे कि नमामि शमिशान निर्वाण रूपम विभुम व्यापकम ब्रह्मवेद स्वरूपम निजम निर्गुणम निर्विकल्पम निरीहम चिदाकाशम आकाशम वासम भजे अहम। इसका अर्थ यह होता है कि हे मोक्ष स्वरूप विभु व्यापक ब्रह्म वेद स्वरूप सबके स्वामी शिव जी, मैं आपको प्रणाम करता हूँ। माया रहित, भेद रहित, इच्छा रहित, चेतन आकाश रूप में आकाश को ही वस्त्र के रूप में धारण करने वाले दिगंबर शिव को मैं भजता हूँ। दूसरा श्लोक है शिव अष्टक का, जो साबित करता है कि शिव को गुरु को पद पे गुरु की उपाधि क्यों प्राप्त है, विश्व गुरु जगत गुरु क्यों कहा जाता है। तो निराकार ओंकार मूलम तुर्यम गिरा ज्ञान गौतितमीशम गिरीशम करालम महाकाल कालम कृपालम गुणागार संसार पारम नतो अहम। इसका अर्थ यह होता है कि निराकार ओंकार के मूल तुर्य तीनों गुणों से अतीत, वाणी ज्ञान इंद्रियों से परे, कैलाशपति विकराल, काल के भी काल महाकाल, कृपालु गुणों के धाम, संसार से परे आप परमेश्वर को मैं नमस्कार करता हूँ। तो इस प्रकार से सार्थक होते हैं कि भगवान शिव गुरु के जगत गुरु के लिए उपयुक्त हैं और वेद शास्त्र पुराण सभी उनके लिए हमेशा उनकी उपासना में लगे रहते हैं। भगवान सभी एक हैं, नाम जाप तप मंत्र ये सभी क्रिया आकाश तत्व को ग्रहण करने के मार्ग हैं। तो मेरे चैनल के माध्यम से दिया हुआ जानकारी अगर आपको पसंद आवे तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। धन्यवाद।